Angad Singh ने Congress आलाकमान पर हमला बोल दिया। उन्होंने आरोप लगाया कि पार्टी ने उन पर पत्नी Aditi Singh के खिलाफ बोलने के लिए दबाव बनाया था। Congress ने Punjab के Nawanshahr सीट से Angad Singh की टिकट काट दी थी, जो कि UP की Raebareli सदर सीट से Congress विधायक नहीं Aditi Singh के पति हैं। लेकिन Aditi Singh के हाल ही में Congress छोड़कर BJP जाने के बाद Angad Singh को Congress ने उम्मीदवार नहीं बनाया, जिसके लिए उन्होंने आला कमान को निशाने पर लिया और आरोप लगाया कि पत्नी के खिलाफ बोलने से इनकार करने पर उनकी टिकट काट दी गई।
Angad Singh इतना हल्का इंसान नहीं है कि एक टिकट के पीछे अपने आप को इतना हल्का करके किसी महिला की बेइज्जती करेगा।
वहीं Nawanshahr से Congress उम्मीदवार बनाए गए सतवीर सिंह ने उनके आरोपों को खारिज करने में देर नहीं लगाई और पार्टी के फैसले पर सफाई दी।
इन्होंने खुद कहा कि मैंने मेरी वाइफ किसी सेपरेट हो गई है, मेरे से उनकी बोलचाल ख़त्म है, तो उन्होंने सबूत ही मांगे और कुछ नहीं कहा।
इससे पहले Angad Singh की पत्नी Aditi Singh ने भी उनकी टिकट कटने पर Congress को निशाने पर लिया था। सौ बात की बात यह कि Angad Singh Punjab के दिग्गज नेता दिलबाग सिंह के परिवार से आते हैं, जो Nawanshahr सीट से छह बार विधायक रहे, जबकि Angad Singh के पिता और मां भी इस सीट से विधायक रह चुके हैं और 2017 में खुद Angad Singh ने इस सीट पर जीत दर्ज की थी, लेकिन इस बार टिकट कटने के बाद वो निर्दलीय ही चुनाव मैदान में उतर गए।